हलो एब्रिवन मैं कलपिता ब्यूटी नाइंग से आज हम देखेंगे कि हम आखों की मसाज कैसे करेंगे लास्ट वीडियो में मैंने आपको जो आखों की मसाज बताई थी वो हमारी आखों की सूजन को कम करने के लिए थी आज जो मैं आपको मसाज बताने वाली हूँ वो हम के लिए देखेंगे लास्ट वीडियो में मैंने ओलिव ऑईल के साथ आखों की मसाज की थी इस वीडियो में मैं मॉश्चराइजर के साथ आखों की मसाज करूंगी आज मैं इस्तेमाल करूंगी ओरी फ्लेम से यह मॉश्राइजिंग डे क्रीम तो आइए शुरू करते हैं इस तरीके से हम क्रीम ले लेंगे और हमारी आखों की चारो तरफ अच्छे से लगा लेंगे आप इसकी जगह ऑईल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इस तरह आपको जो है मॉश्राइजर या ओईल आप जिसकी चीज का इस्तेमाल कर रहे हैं इस तरह आपको अपनी आखों की चारो तरफ लगा लेना है अब हम पहली स्टेप के साथ स्टार्ट करेंगे हमारे हाथ बिलकुल साफ होने चाहिए ये मसाज करने से पहले क्योंकि हम आखों की मसाज कर रहे हैं आए शुरू करते हैं इस तरीके से जो आपको मसाज शुरू करनी है पहले आप ये पांच बार इस तरह कर लेंगे फिर आप उपर की तरह चाहेंगे ये मसाज करते हैं स्पेशली स्टेप करते हैं आपकी आखे बंदूनी चाहिए अब हम सर्कुलर मोशन में इस तरीके से पांच से साथ बार इस स्टेप को रिपीट करेंगे इस स्टेप के बार अब हम हमारे नाक जहां से शिर्वात होती है वहां से नीचे की तरफ जाएंगे होटो तक इस स्टेप को भी आपको पांच बार करना है यह होने के बार अब हम शुर्वात करेंगे हमारे माथे से लेकर हमारे नाक के बीछ जाने तक यह स्टेप भी हमें पांच बार करनी है अब उसके बार हम करेंगे हमारे आखों की सिखावी हमें इस तरह हमारे हाथों को मसला है इसके हमारे हाथ थोड़े से गरम हो जाएंगे क्योंकि इस तरह के से हीट क्रियेट होती है और अब हाथों को इस तरह आखों पर रखेंगे सर्कुलर मोशन में धीरे धीरे आपको इस तरीके से अपने हाथों को आखों के उपर गुमाना है यह होने के बाद हमारी उंगलियों की मदद से हमारे जो आखों के गोले होते हैं हम उनके उपर इस तरीके से जो है सर्कुलर मोशन में मसाज करेंगे यहाँ पर आपको प्रेशर जो है कम देना है यह हो जाने के बाद हमारे आखों के नीचे जो है हड़ी होती है आपको उस हड़ी को इस तरीके से जो है दीरे दीरे प्रेस करना है उस समय आपकी आखे उपर होनी चाहिए आपको आखे खुली रखनी है और आपको इस तरह उपर देखना है यह स्टफ हो जाने के बाद हमें अपनी दो फिंगर से यहाँ पर सर्कुलर मोशन में जो है इस तरीके से मसाज करनी है प्रेशर आप अपने हिसाब से दे सकते हैं कुछ लोगों को कम प्रेशर लगता है कुछ लोगों को ज्यादा प्रेशर लगता है अब लास्ट टेप जो हम रिपीट करेंगे हमारे हाथों को अच्छे से मस लेंगे और मसाज को खतम करने से पहले इस तरीके से आप अपनी आखों पर रख देंगे आखे आपको धीरे धीरे खोलनी है और अगर आप इसे अंधेरी जगह में करेंगे तो आपको रिलाक्सेशन बहुत अच्छे से मिलेगा उस जगह पर शांती होनी चाहिए और बहुत जादा उजाला नहीं होना चाहिए तो आपको जो है असर काफी अच्छा इसका मिलेगा तो यह कि दोस्तों कुछ स्टेप्स आई मसाज रिलाक्सेशन के लिए अगर आपको आज की विडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक शेयर और कमेंट शरूर करें बाहिए